डिस्काउंट में आज का पहला क्वेश्चन, किसी वस्तु का अंकित मूल्य पच्चीस सौ रुपये है, इसे क्रमशः बारह परसेंट तथा दस परसेंट की दो क्रमिक छूटों पर बेचा जाता है, तो विक्रय मूल्य कितना होगा? तो दिया है मार्केट प्राइस यानी अंकित मूल्य पच्चीस सौ रुपये, डिस्काउंट बारह परसेंट और दस परसेंट दो डिस्काउंट है। इसका यह सूत्र है, दिया गया पद को लिखते हैं और इससे जो संबंधित होता है उसको नीचे लिखा जाता है और इंटू में जो ज्ञात करना है उसको लिखते हैं। तो दिया गया क्या है, पच्चीस सौ रुपये दिया गया है, इंटू इंटू में जो ज्ञात करना है यानी पहले की छूट कितने की दी, बारह परसेंट की, बारह परसेंट यानी हंड्रेड माइनस बारह यानी अट्ठाईस परसेंट पर होगी छूट। और जी जो संबंधित होता है उसको नीचे लिखते हैं। संबंधित क्या है, मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस यानी क्रय अंकित मूल्य, अंकित मूल्य हमेशा सौ परसेंट पर होता है तो सौ परसेंट को नीचे लिख देंगे। और यह एक छूट हो गई, एक छूट के लिए विक्रय मूल्य प्राप्त हो गया। अब दूसरी छूट के लिए इंटू दूसरी छूट दस परसेंट की छूट दी है। अब ये पूरा बन गया अपना मार्केट प्राइस यानी अंकित मूल्य। अब इस अंकित मूल्य कितने पर होगा, सौ पर होगा तो सौ नीचे लिखेंगे। छूट कितने की दी, दस परसेंट की, यानी हंड्रेड माइनस दस यानी नब्बे परसेंट ऊपर लिखेंगे। अब इसको काटने के बाद उन्नीस सौ अस्सी रुपये आंसर आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की दो क्रमिक छूटों के बराबर कितनी एकल छूट होगी, यानी दो छूट को मिलाकर एक छूट बनाना है। इसका फार्मूला होता है x plus y minus x y upon hundred percent. इसमें मान रख देंगे टेन प्लस पंद्रह माइनस दस गुणित पंद्रह अपान हंड्रेड। अब इसको काटने के बाद ये आंसर आ जाएगा सैंतालीस अपान टू परसेंट या फिर तेईस दशमलव पाँच परसेंट आंसर आ जाएगा। तीसरा क्वेश्चन, एक वस्तु पंद्रह परसेंट और पच्चीस परसेंट की दो क्रमिक छूटों के बाद सात हज़ार छः सौ पचास रुपये में बेची जाती है, वस्तु का अंकित मूल्य ज्ञात करें। दो छूट दी हुई है और विक्रय मूल्य दिया है और अपने को अंकित मूल्य ज्ञात करना है। तो इसको फार्मूला से भी कर सकते हैं या बिना फार्मूला के भी। अपन बिना फार्मूला के देखेंगे। ये सात हज़ार छः सौ पचास रुपये विक्रय मूल्य दिया है। अब इसके बारे में जो बताएंगे उसको नीचे लिखेंगे। छूट कितने की दी, पहले पंद्रह परसेंट की या फिर पच्चीस की पकड़ ले, तो पहले पच्चीस परसेंट की छूट दी तो हंड्रेड माइनस पच्चीस यानी पचहत्तर नीचे आ जाएगा जो विक्रय मूल्य से संबंधित है। ज्ञात क्या क्या करना है, अंकित मूल्य, अंकित मूल्य हंड्रेड परसेंट पर होता है ऊपर आ जाएगा। अब ये पहली छूट हो गई, पहली छूट के लिए विक्रय मूल्य इंटू, अब ये विक्रय मूल्य है, विक्रय मूल्य अब पंद्रह परसेंट छूट के लिए, अब पंद्रह परसेंट छूट यानी हंड्रेड माइनस पंद्रह यानी पचासी पर होगी, पचासी नीचे आएगा। और अंकित मूल्य कितने पर होता है, सौ पर, तो सौ ऊपर आएगा। अब इनको काटने के बाद बारह हज़ार आंसर आ जाएगा।